मुरादाबाद की कांठ विधानसभा सीट जो है वो काफ़ी हॉट सीट है और हमारे साथ कमाल अख्तर साहब हैं, कद्दावर नेता हैं समाजवादी पार्टी से और यहाँ से प्रत्याशी हैं। आपसे बात करते हैं। आज दूसरे चरण का मतदान है, आप क्या कहें?
मैं सबसे पहले कांठ विधानसभा के सभी मतदाताओं से, माताओं से, बहनों से, बुजुर्गों से कहूँगा कि आप अधिक से अधिक मतदान करें, क्योंकि ये मतदान आ, सारी चीज़ों का हल है। विकास और खुशहाली का यही रास्ता है। ये मत तय करता है कि कौन सरकार बनेगी, कौन एमएलए बनेगा, हमारे क्षेत्र में विकास कराएगा, हमारे बच्चों को रोज़गार दिलाएगा, हमारे बच्चों को शिक्षा दिलाएगा। मेरा सब लोगों से अपील है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा मतदान करें।
आपको इस बार यहाँ से प्रत्याशी के तौर पर उतारा गया है, कितनी बड़ी चुनौती है राज?
चुनौती कुछ नहीं है। माननीय अखिलेश जी ने जो काम किए हैं, विकास किया है उत्तर प्रदेश के अंदर 2012 से लेकर 17 तक, उन्हीं विकास को लेकर और भारतीय जनता पार्टी की नाकामियों को लेकर हम जनता के बीच में जा रहे हैं और जनता का अपार समर्थन, अपार प्यार हमें मिल रहा है। और मुझे लगता है कि उत्तर प्रदेश की जनता परिवर्तन चाहती है और समाजवादी पार्टी की इस उत्तर प्रदेश में 2022 में सरकार बनेगी।
ठीक है। अच्छा, अगर इन चुनावों की बात करें, एक हिजाब का मुद्दा बहुत कर्नाटक से जो शुरू हुआ है, अलग अलग जगह देशों में फैल रहा है, तो क्या ध्रुवीकरण की राजनीति अब हो रही है? क्योंकि इन चुनावों में बहुत ये मुद्दा गर्म आ रहा है।
देखिए, सवाल हिजाब का नहीं है या सवाल किसी और बात का नहीं, सवाल है बेरोजगारी का, सवाल है महंगाई का, सवाल है स्वास्थ्य का, सवाल है शिक्षा का, सवाल है लोगों के एम्प्लॉयमेंट का। भारतीय जनता पार्टी इन चीज़ों से बचना चाहती है। वो इसी चीज़ें को, हिजाब हुआ, मंदिर हुआ, मस्जिद हुआ, इन चीज़ों को सामने लाती है और जनता इस बार गुमराह होना नहीं चाहती। अब जैसे हमारे सिख भाई हैं, वो पगड़ी उनके धर्म के अंदर है तो पगड़ी पहनते हैं। हमारे ब्राह्मण भाई हैं, वो जनेऊ पहनते हैं। तो हमारी धार्मिक परंपराएं, हमारी संस्कृति, हमारे समाज के अंदर ऐसी व्यवस्थाएं हैं जिसे हम अपनाते हैं। इस्लाम धर्म के अंदर हिजाब, पर्दा हमारी हिंदू बहनें भी करती हैं। अगर कोई हिजाब, अगर हमारी कोई बहन
मुद्दा तो ये है ना कि पहनने के लिए मना ही नहीं है, स्कूल में पहनने के लिए
नहीं, स्कूल या वो क्या है, स्कूल वो कहते हैं समानता, समानता लानी तो आप शिक्षा में लाइए ना। मंत्री का बेटा पढ़ता है
नहीं, स्कूल में यूनिफॉर्म नहीं होनी चाहिए।
नहीं, यूनिफॉर्म जिसमें होती है उसे फॉलो करते हैं। अब जहाँ कोएड एजुकेशन है वहाँ अलग ड्रेस कोड है, और जहाँ गर्ल्स स्कूल है तो वहाँ अलग है, जहाँ गर्ल्स स्कूल है वहाँ तो कोई हिजाब नहीं पहनता। तो ये भारतीय जनता पार्टी लोगों को मुद्दों से भटकाना चाहती है, इस तरह से इस तरह के मुद्दे लाना चाहती है। यहाँ ये हमारा एक संवैधानिक अधिकार है, धार्मिक मतलब धर्म को मानना ये हमारा अधिकार है, स्वतंत्रता हमारा अधिकार है, तो इस तरह के मुद्दों से वो भारतीय जनता पार्टी लोगों को भटकाना चाहती है और लोग इस बात का जवाब देंगे अपने वोट से। और 10 मार्च को ये स्पष्ट हो जाएगा कि भारतीय जनता पार्टी का कोई।
मुख्तार अब्बास नकवी जो कह रहे हैं कि मुस्लिम बेटियों को की शिक्षा को लेकर रोक रोक लगाई जा रही है, यानी कि उनको आगे बढ़ने नहीं दिया जा रहा है।
देखिए, मैं मेरा मुख्तार साहब से एक सवाल है, अगर उन्हें इतनी शिक्षा की चिंता है तो वो समानता लाए ना शिक्षा के अंदर। कोई बिल लेकर आए पार्लियामेंट के अंदर ऐसा कि कलेक्टर का बेटा, मंत्री का बेटा और एक गरीब मजदूर का बेटा, रिक्शा चलाने वाले का बेटा एक जगह पढ़े, तो इस तरह की बातें करनी चाहिए। लेकिन मैं चाहता हूं जब चुनाव आता है तो चुनाव के समय इस तरह के मुद्दे भारतीय जनता पार्टी उभारती है, क्योंकि वो विकास के मामले में, शिक्षा के मामले में, रोजगार के मामले में पूरी तरह फेल हो चुकी है।
ठीक है। अच्छा, एक चीज़ और, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ का जो लगातार कह रहे थे कि गर्मी उतार देंगे,
देखिए, दो दस दस मार्च को उत्तर प्रदेश की जनता पूरी सरकार को ठंडा कर देगी, क्योंकि पूरी सरकार की जो गर्मी थी, जिस तरह से उन्होंने जुल्म, जाति, अन्याय और तानाशाही वाली सरकार चली, तो जनता उससे त्रस्त हो गई है।
दस मार्च को।
और गर्मी जनता की नहीं थी, गर्मी सरकार की थी। और वो सही बोल गए कि वो गर्मी को ठंडा कर देंगे, जनता उनकी गर्मी दस मार्च को ठंडा कर देगी और उत्तर प्रदेश के अंदर परिवर्तन होगा, अखिलेश जी उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री होंगे।